जीतने के लिए कुछ लोग तलवार और बंदूख ले कर जाते हैं। कुछ लोग चेकबुक और कैश ले कर जाते हैं। भवनाओं के लेवल पर अगर आप ऐसी कोशिश करें, तो हम इसे लव अफेर कहते हैं। प्रेम कोई रिष्टा नहीं है। एक रिष्टा एक अलग चीज हैं। अगर आप एचुक हैं, तो आप प्रेम बन सकते हैं। आप अपनी भवनाओं को एक बहुत ही मीठी जगा बना सकते हैं। कुछ टीचर, कुछ गुरू, कुछ गाइड कहेंगे। आप प्रेम कर सकते हैं, पर आपको अटाच नहीं होना चाहिए। कोई ऐसी सीख दे दें, जिस पर आप कभी हमल ना करपाएं। आपको प्रेम करना चाहिए, पर जुडाव नहीं होना चाहिए। अब आपको मशवरे के लिए मेरे पास आते रहना पड़ेगा। हमेशा मैं कहता हूँ खुद को अपने लव अफैर में जोंक दीजी और इसमें मर मिट ये कुछ नकुछ तो होगा अगर आप रक्रिया में मर मिटने को तयार हैं तो कुछ अच्छा होगा कोई एक चीज नहीं चाहिए आपका काम हो आपका जीवन हो प्रेम हो या कुछ भी हो अगर आपको खुद को इसमें पूरा जोंकना नहीं आता तो आप कभी इनके स्वाद को नहीं जान पाएंगे प्रेम करो उपर जुड़ो मत तब आप प्रेम करना ही क्यों चाहते हैं? सिर्फ इसलिए क्योंकि आप किसी को अपने जीवन के, खुद के, एक हिस्से के रूप में शामिल करना चाहते हैं इसलिए आप प्रेम करते हैं नहीं मैं प्रेम करता हूँ पर मैं जुड़ा नहीं है इसका मतलब है आपको मशवरे के लिए रोजाना आना पड़ेगा ये एक मनोचे कितसक के काम जैसा है आपको जाकर हर रोज सोफे पर बैठना होता है आपको इलाज चाहिए और उसकी एक फीज मतलब ठीक है आप प्रेम कर सकते है और एटाच भी हो सकते ने ने मैंने ये नहीं कहा ठीक है मैं मशवरी के लिए वापस आ रही हूँ तो आपने क्या कहा देखे मैंने बस ये कहा एक इंसान में प्रेम की ये जरूरत क्या है आपको समझना होगा एक इंसान लगातार लगातार इंसान हमेशा उससे कुछ जादा होने की चाहत रखता है जैसा कि वो अभीस वक्त है अगर ये चीज एक साधारण बुनियादी शारेरिक अभी व्यक्ति पाती है तो हम इसे sexuality या कामुक्ता कहते हैं कामुक्ता मतलब बस ये शारेरिक रूप से आप किसी चीज को अपना हिस्सा बनाने की कोशिश कर रहे हैं जो आपका हिस्सा नहीं है कुछ पलों के लिए आप सफल हो सकते हैं अगर मांसिक रूप से आप ऐसा करें तो इसे लालच, जीत या बस सीधे-सीधे शॉपिंग कह दिया जाता है कुछ लोग जीतने के लिए तलवार और बंदुख लेकर जाते हैं कुछ लोग चेक बुक और कैश और क्रेलिट कार्ड लेकर जाते हैं बात ये है कि आप किसी चीज को अपना हिस्सा बनाना चाहते हैं, पूरा प्रयास इसी का है चाहे आपको पैसा चाहिए या दौलत या आप किसी देश पर कबजा करना चाहते हैं, ये क्या है कोई चीज जो आप नहीं है, आप इसे अपना बनाना चाहते है आपका प्रयास इसे अपना एक हिस्सा बनाने का है अगर ये भावनाओं के स्थर पर होता है अगर आप ऐसा भावनाओं के स्थर पर करते हैं तो हम इसे love affair कहते हैं आप किसी दूसरे को जो आपका एक हिस्सा नहीं है तो ये अपना एक हिसा बनाने की कोशिश कर रहे हैं ये एक love affair है अगर आप इसे जागरूकता से करते हैं तो हमें से योग कहते हैं योग का मतलब है मिलन तो ये सब प्रयास ठीक है हर चीज की अपनी सुन्दरता है पर इनकी अपनी सीमाएं होती है जब आप बाकी सभी तरीकों की हदों को समझ लेते हैं तो इसमें कुछ गलत या सही नहीं है बस इतना है कि ये कुछ समय के लिए ही काम करेगा हमेशा के लिए नहीं जब आप कोई अहसास हो जाता है तो आप जागरूकता से समावेश करने की कोशिश करते हैं जब आप जागरुपता से शामिल करने के प्रक्रिया बन जाते हैं, अगर आप यहाँ बैट कर हर चीज को खुद के जैसा ही अन्भो करते हैं, तब आपको योगी कहा जाता है, ठीक है? तो ये एक सफल लव अफैर है. आपने कहा प्रेम और शामिल करना? मुझे समझ नहीं आ रहा है कि मैं इस कमरे में सबसे प्रेम कैसे करूँ? आप नहीं कर सकती हैं. कुछ लोग ऐसे होते हैं जिने आप प्रेम नहीं कर सकती हैं. मैं मुश्किल से उपर तक देख पा रही हूँ. तो आप अप अपने प्रेम में सभी को कैसे शामिल करें? देखे क्यूंकि आप प्यार को एक ऐसी चीज़ की तरह देख रही हैं जो आपको होता है या प्यार की प्रक्रिया को होने देते हैं, केवल इसी लिए कि आप किसी विशेश गुन की सराहना करते हैं, किसी की नाकाकार या उनके दिमाग काकार या उनके विचार या उनकी भ तो आप मैं ये कह रहा हूँ, मैं चाहता हूँ आप इस पर ध्यान दें, चाहे आपको प्रेम हो या नफरत हो या क्रोध हो या आपको दुख हो या आपको खुशी हो, ये सिर्फ आपके भीतर ही होता है, ना? ये कभी, लोग कहते हैं प्रेम हवा में हैं, नहीं, क्योंकि आप अपनी भावनाओं में बहुत मधुर अनभाव कर रहे हैं, अचानक हवा ओमंग भरी महसूस होती है, हमेशा से ऐसी है, आप पूरा जीवन इससे चूकते रहे, अब आप इसे महसूस करना शुरू कर देते है ठीक है, तो इनसान का जो भी अनुभव है, प्रेम या घरना, चाहे वो जो भी हो, ये सिर्फ आपके भीतर होता है, मैं ये कह रहा हूँ, कि कमसंगाम आपके भीतर जो होता है, वो आपकी मर्जी से हो, आपको इसे जागरुपता से करना चाहिए, अगर आप, अगर आपका अनुभव या आपके भीतर जो हो रहा है, वो आपकी मर्जी से हो रहा है, तो क्या समिस्या है? ये सिर्फ आपके भीतर होता है, प्रेम कोई रिष्टा नहीं है, रिष्टा एक अलग चीज है. प्रेम आपकी भावनाओं की एक मिठास है, चाहे आप एक पेड़ को देखें या एक कुट्टे को, आदमी को, औरत को, या बच्चे को, या बस आस्मान को देखें, आप इसे प्रेम पूरवक क्यों नहीं देख सकती, क्योंकि या आस्मान से प्रेम करने की बात नहीं है, या आपकी भावनाओं में मिठास होने की बात है, अगर आपकी भावनाई मधूर हैं तो आप जो भी देखेंगे एक खास तरीके से देखेंगे इस तरह आपने बुरी भावनाई हैं तो आप जो भी देखेंगे उसे एक अलग तरीके से देखते हैं तो आपने प्रेम को हमेशा किसी से जोडा है ना ना ये किसी और के बारे में नहीं है, प्रेम कोई करने वाली चीज नहीं है, ये कुछ ऐसा है जो आप बन सकते हैं, अगर आप इचुक हैं तो आप प्रेम बन सकते हैं, आप अपनी भावनाओं को एक बहुती मधूर जगा बना सकते हैं, अगर आप अपने शरीर को बहु उन लोग ऐसे दिखाऊंगा अगर वो अपनी आखे बंद कर बैठें तो आनंद के आंस वो ऐसे ही बहेंगे, कुछ नहीं, बस अपनी आखे बंद की हुए वो आनंद में, उनके शरीर की हर कोशिका से आनंद बह रहे, क्योंकि शरीर इतना मधुर बन गया है, अगर आपका मन मधुर हो जाए, तो हम इसे खुश ही कहते हैं, अगर आपकी भावनाएं मधुर बन जाएं, तो हम इसे प्रेम कहते हैं, अगर आपकी जीवन उर जाएं ही मधुर बन जाएं, तो हम इसे आनंद कहते हैं, या पर्मानंद कहते हैं, अगर आपके आसपास का माहौल मधुर हो बीच आपने मधूरता बनाई है आप इसे प्रेम कह रहे हैं नहीं असल में एक सफलता है क्योंकि इसमें बहुत सारे management की जरुरत होती है हाँ होती है हाँ या ना हाँ होती है हाँ पर आपको प्रेम में होने के लिए कोई management नहीं चाहिए अगर आप बस अपनी भावनाओं को मधूर बना लें आपके भावनाएं मधूर हैं और ऐसे रहना सुन्दर है ये किसी और के बारे में नहीं है अगर कोई आता है हम शेयर करेंगे अगर कोई नहीं आता तो आप बस यहां आखे बन करके बैठ सकते हैं और फिर भी प्रेम में रह सकते हैं दिक्कत क्या है ये किसी और के बारे में नहीं है ये कोई काम नहीं है ये कुछ ऐसा नहीं है जो आप करते हैं ये कुछ ऐसा है जो आप बन सकते हैं ये बड़ी प्यारी अच्छी लगने वाली बात ये अच्छी लगने वाली बात ये वैसी है जैसी है मतलब आपको वाख़ी इसकी प्राक्टिस करनी पड़ेगी क्यों? क्योंकि मुझे लगता है देखे मैं बस यही तो कह रहा हूँ अगर ये एक काम होता तो काम को आप प्राक्टिस से परफेक्ट बना लेते हैं अगर ये एक काम होतो मैं कह रहा हूँ प्रेम कोई काम नहीं है क्या स्वास्थ एक काम है क्या आप स्वास्थ होने की आक्टिंग कर रही हैं। नहीं। मुझे पता आप एक आक्टर हैं पर आप स्वास्थ होने की आक्टिंग नहीं कर रही हैं। नहीं। तो स्वास्थ है क्यूंकि हमने कुछ चीजें की हैं और इसलिए स्वास्थ हैं ना। ओ, हमने चीज़ें नहीं किये, हमें मिला है, अरे बेशक हमने किये हैं, ना, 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 अरे, हमें दिया गया है, पर अगर आप खराब खाना खालें, बुरी तरह जीएं, तो आप स्वास्त नहीं रहेंगी हैं, हमने अपना स्वास्त सम्हालने के लिए कुछ चीज़ें की हैं उसी तरह, अगर आप कुछ चीजें करें, आप अपने मन की मधुरता को सम्हाल सकते हैं, अगर आप कुछ और चीजें करें, तो आप अपनी भावनाओं की मधुरता को सम्हाल सकते हैं, अगर आप कुछ और चीजें करें, तो आप अपनी जीवन उर्जाओं की मधुरता को भ कोशिश कर रही हैं जिसे करना बहुत मुश्किल काम है क्योंकि संसार में 100 प्रतिशत आपका मन चाहा कभी नहीं होगा कुछ हद तक हम इसे संभाल सकते हैं पर हम इसे खुद पूरी तरह मैनेज नहीं कर सकते क्योंकि इसमें कई ताकते शामिल होती हैं